स्वागत है आपका पंचाब के स्टीन अबुद्य टाइम्स में मैं हूं काविता रलहन और आज मैं बहुत ज़्यादा special feel कर रहे हूं बहुत ज़्यादा proud feel कर रहे हूं अकसर मैं आपके लिए जब लेकर आती हूं तो जाधा तर अक्टर अक्ट्रस होते हैं अपनी फिल्म की प्रमोशन के लिए आते हैं लेकिन आज जो हमारी guest है वो बहुत ही special है उनको मैं असल जिंदगी की hero and heroine दोनों बोल सकती हूं आइए यह वेल्कम करते हैं India's first women IPS officer Hindustan की बेटी the Kiran Bedi आइए स्वागत करते है और उनके साथ है आपके ऊपर जो बायोपिक फिल्म बने जा रही है बेदी उस फिल्म के writer and director Kushal Chawla बहुत-बहुत स्वागत आपका a warm welcome to both of you and ma'am आपके पास बैठकर आपके सामने बैठकर आपसे बाते करके बहुत अच्छा लग रहा है इस अदिफेर्ट फिलिंग thank you, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है कैसे है आप? बहुत पासिश्थ सालो पुराना ठापर पन्जाब के स्वेमारे बहुत लूट Smack बरहा करेंने आपका बैठकर चाह्ट कृ कि नियौ रहा है, बाहा है। पलगल सेहल्ड पन्जाब के स्वेमारे थैंकटा लूटनार या आपका नाम आपने कमाई है मतलब I think अब हर घर में अगर बेटी होती है ना तो हर कोई चाहेगा कि ये किरन बेदी जैसी बने Am I right? सुना है अचा सबसे पहले बताईए ये फिल्म बनाने का किसका आइडिया था और ये कब शुरू हुआ आपके ओपर definitely film हम इतने सारी fictional films देखते हैं जहां पर कुछ रियल लाइफ से लेना देना नहीं होता बट रियल लाइफ लेजंट पर आपके ओपर तो definitely film बनी चाहिए थी या इडिया भी आया या सालों पहले भी आया था कभी इसे पूछ रही तो पहली बार जब हम मिले थे और चार साल पहले मैं को तब एक ना मैं की स्टोरी है जो दुनिया को पता है जो दुनिया को पता है उसके अलावा बहुत सारी स्टोरी है वो स्टोरी बताने के लिए हमें लगा कि यह स्टोरी सिर्फ इस जेनरेशन तक लिमिटेड नहीं रहनी चाहिए तो इसका अब्जेक्टिव यह था कि हम उन जेनरेशन को इंस्पायर कर पाएं जो इसके बाद भी जो यह देख नहीं पाएं बट वो एक्सपीरियंस कर पाएं बिकॉस फिल्म तो चार साल पहले फिर हमने more than four years हमने research स्टार्ट किया और बहुत लोगों से मैम के साथ जो IPS officers थे मैम की टीम में थे प्रिजन ओफिशिल्स थे जर्नलिस इन्वेक्ट ऐसाब से हमने बहुत बात किया मैम के बारे में हम इन को बहुत कंपार-पाइं किर फाले से बनाने के लिए हम इर फिर्म बठाने हैं अचा मैं जाना चाहती हूं वह पहली मीटिंग जब आप मैम से मिले चितने मिंटो'm演 उन्हें रmostा है कि अभी यह फिल्म के लिए आज हम बैठे हैं, but then what was her first reaction? यह यह reaction मैं मताया इनको देखा कि यह क्यों आया है मेरे पास? किस इंटेंशन से आया है? किस टायारी से आया है? किस डेडिकेशन से आया है? किस मोटिव से आया है? आपको ने इसदिखन, जन्युन्न, जन्यून, जन्मुन, जन्म, जन्म१न, जन्म three लोगी विपितां, विए रंगी कि अवके है START, फोर वी एक दोटन जब मेरे इं आया थे, लेकिन मैं यह देख़ा आननी के लिप मैं पहले भी रिक्वेस्ट आई थी, मैं कभी तायर नहीं थी, मगर इस तरीके से किसी नहीं थी तयार होकर आकर कहा कि हम तयार हैं, then you are ready let us know, so they left it to me, उसके बाद जब मेरा जैसे काम खतम गए, formal employment मेरी खतम हुई, तब मैंने जो भी और काम मेरा pending था, जैसे book writing थी मैंने ओ कर ली, तो भी हम लोग मिलते रहें, तो भी हम लोग मिलते रहें, तो भी हम लोग मिलते रहें, but then that was the time to say, yes Kushal, you will make this film. You will direct this film and you will produce this film and you will write this. His father is Gaurav, Gaurav and son, very worthy father-son team. So, but I had known them earlier, so I think that helped. And I also have seen him grow and develop, so I could trust him. And then he was nearby, we could continue to meet in each other. It's very important that when you work with the director, script writer, you work closely. There is no ego, this is mine, this is mine, there is no competition. Give the best. He had done his best homework. Now all I had to do was what was in my head. What was not public. What was only I knew that when I transferred from here, my senior said to me, what did I say to myself? I knew that my senior said to myself, why did I leave this work? Why did I leave this work? I know that my senior said to myself, what did I do? What did I do? And what did I do? What did I do? What did I do? What did I do? See, this conflict was not in the papers. It's not known. But he knew more. But now I said, now sit down. Now you are going to write. Now I will listen to my heart, and I will listen to my mind, which is not public. That's why he chose this word, the Kiran you do not know. The story you do not know. The name you know, but the story you don't know. The name you know, but the story. The story was still in a head. Yeah. And he had read all that had gone public. But now I knew he was ready to take more, because he was himself an inspired person. He was inspired by me, and he is also looking up to me. Here is this man, who now needs to be told everything, because now he will tell the world. What he himself has got inspired. So Jashmi, the director, producer, or writer is inspired by himself, he will naturally inspire others. And my goal is that, whatever we can see, we can take inspiration, whether he is a parent, whether he is a youth, whether he is a police officer, whether he is a government officer, whether he is a leader, whether he is a community, whether he is an NGO, because these are all my roles. So when we depict these roles, when we depict these roles, there will all be challenges, and all the people will come together. How do we meet these people? Which is not public. Which he is the one researching. So that is what he keeps asking me. and when he is provoking me, I would say, Kushal, at that time, this happened. At that time, these people were standing, they said, I said, I heard, I said, this is the kind of relationship it should be with the director and script writer. Right. He was inspired himself and his everything will now inspire us. Definitely. Kushal, but when you are making a real-life legend and when Kiran Ma'am narrated all the incidents well, did you ever have difficulty to keep it in a certain level? Which one should not keep it in it? Because Kiran Ma'am has 35 years of service and beyond that, she has done so much work. Is it not difficult for you to select? Because you have to have a whole life journey in 2-5 hours. Correct. I think, it is not a big privilege from this. It is very difficult. But I also feel, this is a big privilege. Because, such a illustrious career, such a long-spanning and so a transformative career, perhaps, we can't even write fiction writers. Right. I agree. This is a career Ma'am. Of course, I tell Ma'am a lot of times, I am always spoilt for choice. That we always think that we will show more. and how to show more. So, I think, this challenge, I think, that we always have the time for 2-5 hours of film. In that, we will show everything that we can inspire people. At the same time, to me, my challenge is, that Ma'am's so inspiring life, that we must justice in cinema. And that is my goal, that Ma'am's so inspiring life, and so inspiring life journey, and career, we must project in cinema, so that the whole generation, that will inspire it to get inspired. Right. And, Kushal, I also want to know that, when a film is made, there are many entertainment factors that have been taken into consideration. So, do you have to take cinematic liberties when the film is made? Or, exactly, authentic, genuine, things that are made, will be seen as well? So, our attempt is always, that we go as close to reality. The way we go as close to reality, the way we go as close to reality, the way we go as close to reality, because Ma'am's story, people see for authentic experiences. Because, they want to see in their story, what was actually happened. For example, Ma'am Tihar, when Ma'am was in traffic, people say, what was happening, so, our attempt is, as close to 100%, we go as close to 100%, so that we move towards authentic, and real storytelling, and by itself, those terms, entertainment, engagement, they will come to you, because the story, Ma'am, is that, the real incident, is so engaging, and entertaining, like, as I have told you, no script writer, can't write it. There is already, so much in this story, that no one can write it. Absolutely, and Ma'am, as you said, that you want to know, that when the film is made, and people learn something from it, or get a message from it, I want to know, that someone saw today's interview, so, he will learn something from you today, and I also learn a lot from you today, and I also learn a lot from you today, when I research on you, how many interviews you have, and how many good things you have, and how many meaningful things you have, especially now that I have a daughter, especially now that I have a daughter, and, as I say, but, the importance of her is to learn a lot from you today, as I tell you, as you have told me, that you are being made, and you are giving a lot of money, and you are giving parents to you, so you would want to tell parents, that you would want to tell parents, whose children and daughters, who are raising their kids, who are raising their children, how many things do you keep doing, so that they can become a capable, good, good child, future child. आज की पैरेंटिंग बहुत चालेंजिंग होगी है और यह कोई पार्ट टाइम वर्क नहीं है पैरेंटिंग नाव इस फुल टाइम आप सारा दवकत उनके साथ हो या ना हो पार्ट इस मेकिंग अ लाइफ जो आपके बाद में जीनी है तो आपने इसलिए जब आपने एक प स्कूल लाइफ जजी है ताकि आनेवाल आपके जाने के बाद वह रिए खुश्श फुल लाइफ जी सके और उस असस्केस्फुल लाइफ का बुनयाद है वह उसका बच्छपन, उसका बच्छपन उसकी अप्रिंग और उसमें दोनों मधर एंद फादर एंद ग्रांड पै अगर पेरेंट्स, ग्रैंट्पेरेंट्स और टीचर स्कूल उसके बच्चे को मिल गया और आपने उसको समय दे दिया उसकी बुन्याद बनाने के लिए आपके जाने के बाद वह आपका नाम कभी नहीं बूलेगा, वह कहेगा जैसे आज मैं अपने मापाप को याद करती हू अजिए आपको याद करेंगा, इसमें पैसे की बात नहीं है, इसमें समय की बात है और आज क्योंकि हम लोग जोईंट फैमिली वीनर हैं और मदर फादर भी काम कर रहे हैं, स्कूल भी बड़े, कई स्कूल बहुत इंवेस्मेंट कर रहे हैं, कई नहीं कर पा रहे हैं, मैं स आपके पास सपोर्ट सिस्टम है अपने बच्चे को पालने के लिए कि नहीं, नहीं तो अच्छा बोड़ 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 जिसमें वीक उदर बतार, means foundation, इसलिए आज की चनौती क्या है, बच्छा सुनीर आपका सोचल मीडिया में सिर्फ अच्छा सुनीर आपका से अच्छा थर अफचिण मीडर इसलिए शनकी के लिए तो को में तो आपका इस ऊथञंगें नहीं से बहुत लिए यह रहन है, डोड़ सिपलेदाव शायर, ब।छोंन तो यह नहीं कहें प्रिएंटेगएदाने क्यों क्यों अपने बच्चे को पना इल्माटिए, बिदी वारिय नहीं, यहावाद एक काम में इसक्षी है, तो मुझ करनाए बड़ा, प्राइय धान आए लो कि प्रेकों बढ़ता है, जा दोग दोगी मुझ विए. अपटों के ना पाइन को टेहरे है करने वोदे लिख भी तेहरे को क्या है तुम तो मैं जा कर बहुत अगर पर इखाइडरु थीजय को दितने अप्रट इखा मारे तुम पर दितना है। ठोगत और बड़ोंन depends कोफी कि एक वोमन इनलो चाहिए फिर इस इसमी ठीजा तो उप मधर इस सूरी ट्रविकन काड़ा जै अगा ऊपने होग तक रूफीरुली। So I think parenting now is a very good strong team work, and then you have to look at the corporate and office So the corporate world, the government world will also have to be careful with parenting It's not that parents' cost for the child to kill 24 hours in the police department, it's the only thing They ask what they are doing, they ask what they are doing, they ask what they are doing They ask female policing, they ask women to ask what they are doing to school, they ask what they are doing The welfare concept has not come to policing at all And I tell you that the women officers are doing the cost of their child's time So either we have very good hostels, we should have hostels, residential schools, residential hostels Day boarding, day boarding hall, in which the child is admitted to day boarding This is an important part, if you want good policing, men or women You do day boarding available, which means financial investment in police budgets of the states So that's the challenge, these challenges we are not looking at If I had parents in my house, this is a great opportunity, we were blessed, this was destiny Right, you have all the roles in your entire life, you were a daughter, wife, mom, police officer I want to know the most challenging and enjoyable roles What are both roles? Mother, challenging and enjoyable Most difficult, how to be a good mother and how to find the time for the child And how to nurture the child I mean, in the police officer's role, the mother's role is challenging 100%, 100%, 100% That's what I mean, because you are the child is your master, the child is your boss So, but luckily for me, because my mother was balancing everything That she was never alone, my mom was there Not everyone has to do the job So I got this opportunity to take care of my child all the time But it was very challenging, because the child wants a mother all the time True, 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 absolutely Okay, in 1981, the traffic police DCP was also doing So, in the traffic police, you have also made a lot of reforms, a lot of improvements But today's scenario is going on Today's time, in fact, a few days ago, there was a news that a 17-year-old has taken care of their luxury cars If you are in the traffic police DCP, what kind of reforms do you have to do or what rules do you have to do to prevent these events? It's very important, again, back to parenting How do you grow your child? How do you give liberty and how do you not? How do you give money and how do you not? How do you give money and how do you not? How do you give comfort and how do you not? How do you watch the schools? How do you do that? How do you handle the role? Right, elder role That case, is depicted of role of the upbringing It's not suddenly negligent driving Not from the beginning So, we need to work Whenever we look at the case, we must understand and go back to the foundation and schools should be equally responsible because they are also in high school and in that school will need उसकी कमी होगी, lack of concentration होगी, attention, lack of attention होगी, तो schools are parents while they are teaching and parents are teachers at home and the teachers are mothers at, mothers and fathers in school, so this is the role now we have to play for our youngsters, because of paucity of time, but we must be very careful if we are very rich, child ko wohi grind सकाओ, ki मेनत कर कमाओ, pocket money limit करो, यह नहीं कि आपकाओ एक्स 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 कुछाल आपसे जाना चाहूंगी अगर फिल्म की बात करें यहापे बेधी फिल्म अभी अकसर मैं जब इंट्वियो लेती हूं तो फिल्म बन चुकी होती है और तब हम बात करें होते हैं फिल्म की प्रमोशन की बट अभी फिल्म बनना शुरू होगा अब दिमाग मैं क्या क्या चल रहा है आशरवे कस्टिंग ओले के क्या प्रोसेस होने बाला है जो current lot of actresses हैं कि आप उनमें से ही लेना चाहेंगे कास्ट करना चाहेंगे किसी को लाइक दिपका प्रयांका आलिया यह सब हैं आपके दिमाग में या फिर क्या सोच रहा है कास्टिंग के बारे अभी तक हमारा कि अपके दिमाग में किया है आपका अपने कुछ सोच आउा अचला है यह न किसी में घुच तो दिमाग में पुगा जी को आना कलरे लिस्ट बन रही है जडियार लिस्ट बन रही है के बार मताइए जब आप तेहार जिल में पोस्टेट थे किसी के लिए भी एक तरह की पुनिश्मेंट भी हो सकती है वहां पर इतने बड़े बड़े क्राइम वाले किये वह क्रिमिनल्स होते हैं उनके साथ डील करना असान नहीं था विंग विमिन सो अब बताइए वहां पर उस वक्त भी आपने उस चालेंज सिच्वेशन को भी एक ऑपुचुनिटी में अपना एक प्लस पॉइंट बनाया वहां पर आपने इस तरह के रिफॉर्म्स लेकर आए मेडिटेशन, कैम्स और उनको और किसी और तरीके से उनको बजी रखना वो सब तो बताइए अगर लाइफ में कभी चालेंज आते हैं तो हम उसको किस तरह से पॉजिटिव बना सकते हैं आपके साथिट्यूट से काम को देखते हूं आपके साथिट्यूट से अपने कर्थ कर्ताव, कर्ताव को डेहर देख देखते हैं, मैं उसक्तिटिव से चाहर काना को में आपना कि मैं इहां शुकर कर्ताव कि महाई हो, कि तैकि मैं तो कि प्रिजूट मैं जीटेट लगए कंफने कि आपके साथिट है तो बिल्यव्य क्वार क्षट देख Conversed passion तो अजब भी निकल जाएंगे तो दुबारा करके आएंगे, कैसे करूं जिसमें यहां से जाएं व आपस नहीं आएंगे, इसको अश्रम बनाओ, तो अश्रम मेंज एडूकेशन, वेडिटेशन, योगा, और पुबलिक अज़ो profit, आपस Anda, Lesson, तो ऑप्ली बनाओ, जैविल आपस, जाएंगे, जाएंगे, तो अज़र जाएंगे, जाएंगे, तो झैविल धक्ति, प्रात्ना, प्रात्ना तो यह ही तो अश्रमिन अश्रम अश्रम्नाथ, इसको दिन्चरया, उटो समय से, तो सो समझ और भक्ति और म्यूजिक यह सब कुछ हमने दिहार में लियाए परमाम आपसे पहले कभी किसी ने इस तरह की स्टेप्स नहीं उठाए तो आपके अंदर क्या अलग था या आपने कहां से इंस्पिरेशन ली इस तरह की रिफॉर्म्स लाने के लिए आपको यह इडिया कहां से that. I said being a woman. Being a woman was a plus point because a women is a mother at heart, being a woman was my biggest strength and secondly I was a mother at heart, third I was also spiritual. When you are a mother and spiritual you are spirit to the spirit to the life of spirituality that is a passion. So this is passion for me and also a passion for me. युच्छ एक प्रच में नहीं होड़ स》च्छने होने ही이드, मता बया र१ मानवता य। य। मो यूरि मतलता हैत पिरिटु derived इश्वर सवे तौने हम चोशिश रखता रहता हुआ कर्ते पर्णि मेपाँ, क्रूने काम थे और य। शुद्ध सोच रखती हुग, स्वच्छता रखती हुग, तो वही लेकर जाओंगी अपने काम में, मैं बदल थोड़ी जाओंगी, अगर यही मेरी सोच है, यही सोच, मेरी हर करम में ऐसी सोच, तो यही सोच लेकर पहले दिन से, मैं जुट गई कि इसको अश्रम बनाना है, पार आश्रम में जो राई जो नियम होते हैं, व्लाने रह एडिए जाना जो एडिए जासे हैं पुछ महीन के बाद, क्यादि जा सब स्कूल से काम भी कर भीसिति आख सेखना अदिरागांगी। National Open University, National Open School, यह सब आगे, पढ़ाई भी शुरू, स्किल भी शुरू, सेवा भाव भी शुरू, प्रिजनर्स, एडुकेटर प्रिजनर्स, टीचर्स बन गए, वो टीचर्स बन गए, 10,000 प्रिजनर्स, सब पढ़ते थे, सब रोज स्कूल 9-11, यूज स्कूल बुक से, कोई बाह कोचा था, कि यह सजा की पोस्टिंग है, मैं था मैं तो अशीरवाद था, वह पर्पस के लिए था, कोई कारन था, और उसने वाकई मैं बुदला दिया, क्यों यह पहली पोस्टिंग थी मेरी, जह मैं फर्स्ट राइम हैड फिन इंस्टिचूशन थी, उससे पहले मैं यू कि अश्रम मीन्स वात? सादगी, सचाई, सवच्था, क्रॉप्शन-free, no violence, आधा रूप्षाना, I just don't have to say what the ashram means. That's the reason, so it is the purpose of this, even this movie has a purpose, the purpose is to inspire. Correct, absolutely. It's to inspire through experience, what you are taking, what you are doing, what you are doing, what you are doing. और इसे भी अबल्की जिंदगी में यह इंस्परेशन ले जाओ कि आप इसे और भी अच्छा कर सकते हैं लेकिन सारी विमन इतनी ब्रेव और सब्सक्राइब मिन भी जाता है मैं अगर डालो कि अटेशन आप इसमुर। मेरे अंदर भी हिम्मत आया, ताकत आया, सारी सपने पूरे करने के लिए, तो क्या किया जा सकता है अपने आपको ब्रेव और ब्रेज़ बनाने के लिए जब चोटी हो तो ही बदलो, यह आपकी फांडेशन इंपोर्टन है, मैं छोट नौ नौ साल की मर से तैनिस खेलती थी, बारा साल की मर से सर्फ चाहिकलिंग थी, लड़के चेड़ते थी, मैं उनको चेड़ती थी, मतलब उन्होंने डराना मैंने डराना, हिम्मत आवी ना, इस ओल नको स्माल मैं तो लड़के प्रच्टेड़ रखें, लड़की प्रच्टेड़ रहते थी, यह विंधरे जाव्टेड़ कुछ थी थी, सिर्फ नीीटविडे़ सकती थी मतलु प्रच्टेड़ादी थी, प्र॥ेड़के प्रॉच्टेड़ को जितना पुछाएं अँश्त स तो खेला भी पढ़ाया भी लक्षे भी बताया सपना भी दिखाया और कहा दिया तुमने कभी किसी से मांगना नहीं है मेरी मामी ने मुझे कहा दिया था तुमने बड़े हो किसी से कभी कुछ नहीं मांगना तुमने सिर्फ देना सीखना है My mother's message was, you will be a giver and never a receiver. So now I will become a receiver, because if I go to the next day, I will be a receiver, because I won't be able to earn myself. My mother said, you will be never a receiver, you will be a giver. All the time, you man or a woman, just say, man or a giver, you will become a giver. You will not be a giver. Why should you not be a giver? That means I have to earn, I have to study, and learn, and think, and also the great people. So if we bring up our children, play, make the girls play, make the boys play, don't do time-based. After school, play something, play, play, study, don't talk about time. Come on, mom and daddy, come on and play. So there's a family get together, and there's a play, and there's a creativity, and there's an entertainment. It can be music, it can be art, but don't leave children free after school. Right. They will please any activity. Which means we are looking for more day boarding schools. Our school is an old school when women were not working. Now women are working, you need more day boarding schools. You don't need day schools now. Three hours of school should be done. The school should be done at 6 hours. 6 hours of school, so that mum and daddy work together. They can always be done with the homework. They can also be done with the homework. They play and do music. They are just learning and then they are just sitting with the mum and dad. They are sleeping. They are just sleeping. They are not sleeping. They are not sleeping. Why can't we think of a day boarding school concept now? because all women are working और माम आप अपनी सारी I think सब विमन, मैं सब के लिए बड़ी इंस्पिरेशन है आप अपनी इंस्पिरेशन किसी को मानते हैं? मैं आइडिया लेती हूँ रोज नया आइडिया कोई नया आइडिया कोई नई बुक कोई नई फिल्म नई लोग आपिस ब्रॉपिक्शन के लिए बड़ेशन के लिए ये अपी लेत लेटि में देखन करते हैं? आप नँफिक्शा, उतोब्योग्रिफिकल पिल्म कोई रिसंन तामसे फेवरिट विल्म ये लेतिस्त बाइडिया कि बडेशन आपको देखने है इसके लिए टूञए को और दूड लेती है आधा गंटा देखी चैनर बंद लेती है पाया है एड़नी इसकी तो दीक निविल्ट तें गहार इसे देखना पासंट करती अप शाइना लेवाल, दोनी, all these are biographical films. अगर अगर आप उनको चेंज करना चाहें, या उनका कुछ अपना वर्जन देना चाहें, तो डेफिनिटली दे सकते हैं. जिसे लड़कियों को शुरू से कहा जाता है, तुम पराया धन हो, तो इस statement को अगर आप चेंज करें, यही तो problem है, यह पराया धन है, यह अपना धन है, आपसे रूटी, रोटी गोल बनाओ, वना ससुराल में ताने सुनने को मिलेंगे, तो ना खाए रोटी, नाइस, पती है, इतना तो सहना सीखो, क्यों, क्यों सहो, मेरे प्रोब्रम क्या है, वाइ, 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 शुडए है, रीजनेबल हो, तो बात ही, तो बात ही, he has to be reasonable, लड़की हो, मर्यादा में रहना सीखो, क्यों आदमी क्यों नहीं नहीं, लड़का क्यों नहीं नहीं, मर्यादा लवली तो यू बहुत बहुत अच्छा लगा और ये आज का दिन मेरे लिए बान फॉस्ट में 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 लिए और लाइव और अगें लास्ट में और शोचा था वो पूछ लू ताइम है हमारे पास अगर किरन बेदी बनना है तो कैसे बना जा सकता है तपस्या के जीवन के तयार अगर आपने बेटी प्रादा किया है तो ऐसे उसको मूल्य देना कि वो तपस्या को भगती समझे तपस्या को मेंनत नहीं समझे काम नहीं समझे उसको भगती समझे तो उसके लिए भगती ही इश्वर की प्रात्ना है आपने किती सारी करोडो लोगो की लाइफ को इंस्पायर किया है आगे भी करते रहिए बहुत बहुत धन्यवाद अचैसे विए द्वन जख्या मेई के वाधं की इस पर है अघो को तो बताओ कैसे बनाई लॉकल को हमारे सब के मैम na we'll always be remembered the goal is Strength generation hamasha inspires if ma'am se ho. Absolutely. वो ही हमारा goal. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Thank you.